दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम स्नेहिल शरण है और आप देख रहे हैं स्वतंत्र न्यूज़। bihar के muzaffarpur का एक कांड जो पूरे देश को झकझोर कर रख देता है। मैं बात कर रहा हूं bihar के muzaffarpur के balika grih का लोमहर्षक कांड। यह एक ऐसा कांड था जिसमें आत्मा तक कांप उठी थी। muzaffarpur balika grih में अनाथ और मजबूर बच्चियों पर जो जुल्म हुए उसे पढ़कर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। पुलिस की सुपरविज़न रिपोर्ट में बच्चियों ने जो खुलासा किया है वह किसी भी एक एक सभ्य समाज पर बदनुमा दाग की तरह है। अबोध अवयस्क बालिकाओं का यौन शोषण, शारीरिक प्रताड़ना, अपहरण, बलात्कार, यह एक मानवीयता की त्रासद मौत थी। छब्बीस जुलाई दो हज़ार अठारह को Tata Institute of Social Science की रिपोर्ट में पहली बार balika grih में नाबालिग लड़कियों के साथ दरिंदगी का मामला सामने आया था। मामले में छब्बीस जुलाई दो हज़ार अठारह को राज्य सरकार ने सी बी आई जांच की सिफारिश की। अगले ही दिन यानी सत्ताईस जुलाई दो हज़ार अठारह को सी बी आई ने balika grih कांड की एफ I R Patna स्थित अपने थाने में दर्ज की थी। जांच की जद में काफ़ी सफ़ेद पोश आए थे। राज्य सरकार की एक रसूखदार मंत्री को त्यागपत्र भी देना पड़ा था। जांच को पिंजरे के तोते के हवाले करके खूब लिपापोती की गई, लेकिन अब उस कुशासन का असली चेहरा सबके सामने उजागर हो रहा है। त्यागपत्र देने वाली महिला को जदयू उम्मीदवारों की पहली सूची में ही स्थान दे दिया गया। यदि वह निर्दोष थी तो फिर त्यागपत्र क्यों, और अगर दोषी है तो फिर टिकट क्यों? इससे पहले कि आगे बढ़े एक नज़र थोड़ा इस पर भी डालें। जवाब तो देना ही होगा माननीय, जवाबदेही हर किसी की तय होनी ही चाहिए। दोस्तों, इस कोरोना काल में मास्क ज़रूरी है, लेकिन इसी चुनाव मौसम में नेताओं का दोगलापन अनमास्क होना भी बहुत ज़रूरी है। मैं जानता हूं कि पाखंड, अपराध और नैतिक पतन के इस दौर में मेरी आवाज़ नक्कर खाने में एक तूती साबित होगी, पर फिर भी आत्मा की आवाज़ तो सुननी ही पड़ेगी, मन की बात तो बोलनी पड़ेगी। हे मेरे बिहारी बंधु बांधव, आप इसको इतना सुनिए, लोगों को इतना सुनाइए। अगर आप इसको लाइक करते हैं तो इसको खूब शेयर कीजिए। ये आवाज़ हर एक बिहारी तक पहुंचनी ही चाहिए। और अंत में अपने अंतिम महाअस्त्र यानी मताधिकार का उपयोग काफ़ी सोच समझ कर कीजिए। हमारी मुलाकात फिर होगी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।